हालो इस्टूडेंड कुछ किये बिना यूहीं जय जय कार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती बच्चों आप जानते हैं कि हर रोज आप देखते हैं सामकुछ साथ वज़े से कलाफ नाइन्थ की एंसीयर्टी करें दिवाकर जी सभी जुड़े हुए है मैं सबका कमेंट देख पा रहा हूं अनुपम सोनी भी जुड़ गये हैं चलिए हम लोग क्या पढ़ रहे थे भाई रोहिद भी जुड़ गये रोहिद बिसकर्मा फीवीर स्टडी के बहुत ही पुराने स्टूडेंट है तो हम लोग अभी तक काफी कुछ पढ़ लिए हैं और उसी करम में आज आगे बढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे कल हमने पढ़ा था सर्वांग्सम और सम्रूप ना चैप्टर नंबर साथ आपका सुरू हो रहा है लेकिन चैप्टर साथ का भी कुछ कांसेप्ट है जो की आपको चैप्टर सुरू करने के पहले सीखना है है ना चैप्टर साथ कछ्षानो के NCRT गडित में चैप्टर साथ क्या है आपको पता है ट्राइंगल है तिर्भूज है तो तिर्भूज का हमें क्या करना है Concept पहले सीखना है क्या करना है Concept सीखना है कलाफ 9th NCRTImaid chapter 7 कल हम लोगोंने तिरबूज पढ़ लिया था तिरबूज के परकार भी आपने देख लिया था तिरबूज में कांगूरियंस कब होता यानि सर्बंक्सम कब होता ये भी आपने पढ़ लिया था समरूप कब होता है ये भी आपने पढ़ लिया था और क्या-क्या पढ़ा था आपने पढ़ा था ना ये सब समेटरी भी पढ़ लिया था आज हम लोग क्या पढ़ेंगे पता है आपको ये मैं लेके आया हूँ आपके लिए आज हम लोग पढ़ेंगे सीपी सीटी सीपी सीटी का मतलब जानते हो CPCT का मतलब होता है corresponding part of kangaroo triangle यानि कि सरवांगसम तिर्भूज के संगत भाग, एक प्रकार सिये समझे लो कि सरवांगसम तिर्भूज में कौन-कौन से भाग संगत होते हैं संगत मतलब corresponding जिने बोलता है English में तो आज हम लोग यह पढ़ेंगे कि आप देखो इदर यहां देखो हेटिंग डालो CPCT चलो बच्चे आप लोग इसका फूल फार्म बताओ कि रनमारे आप बताईए मोनु सिंग बताईए CPCT का फूल फार्म जल्दी फर्ट से बताओ मैं आपका वीडियो थोड़ा एक फोन में प्ले करता हूं और मैं खुद देखूंगा कि कैसे दिख रहा है कितना अच्छा दिख रहा है कि चलो जल्दी से इनिवन कोई भी कमेंट करके बताए ऐसे मज़ा नहीं आएगा मिश्टर मनोज अगरहरी कुछ समझ मझ में आ रहा है बस ऐसे देखे जा रहे हो कि देखो इसका अभी अभी मैंने फूल फाहम बताया करस्वांडिंग पार्ट आफ कांगुरियंट ट्राइंगल ना यही तो इसका मतलब होता है ठीक है चलो फिर हम लोग वड़ें आगे विल्कुल नो प्राब्लम गुड चलिए आप देखो इधर साइड में इसका मैं स्पेलिंग भी लिख लूँ आप लोग लिखो करस्वांडिंग एफे करस्वांडिंग पार्ट साफ कांगुरियंट ट्राइंगल लिखो सी ओ यान जी आर इधर तो काफी जगा है ना लेकलो जल्दी मैं कमेंट देख रहा हूं सभी का भाई कुछ लोगों के उतर नहीं आया भी कांगुरियंट आर यू इंटी ट्राइंगल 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 एफे करस्वांडिंग पार्ट आफ कांगुर मुझे दिख रहे हैं पता नहीं क्यूं प्रिंस पटेल जी आपका कमेंट आ रहा है कि अब अंजली साहु आप कलास पर ध्यान दीजिए पढ़ना रही भगा देंगे चलो देखो यह ठीक है अब देखो अगर दो तिर्भूज दिये गए हैं इनी की हम प्रोपर्टी अंबुज यादो आपका कमेंट आ रहा है अनुपम यादो आपका भी आ रहा है चलो ठीक है इन तिर्भूज के नाम है ए वी और सी दूसरा तिर्भूज का कोई नाम अलग रख लो जैसे मालो मैंने फी क्यू और रख दिया अब ध्यान दो आप लोग बहुत ही ध्यान से स इसकान देना के अगर यह दोनों तिर्भूज सर्भांकसम है क्या है का इंगूरियंट है कैंगूरियंट दि बोलते ना तिर्भूज ए भी सी यहां पर जाएगा उपर नमबर दिया गया उनको पिछली कलास दिखा दिया जाएगा प्लेलिस्ट में जाओ बच्चा देख लो तो कल जो पढ़े होंगे उनको समझ में आ गया होगा चलिए अगर यह दोनों किया है सरवांगसम है तो क्या होता है यह जो आपका c भुज़ा दूसरे तिर भुज़ की संगत भुझा के बराबर होती है इस संगत मतलब होता है corresponding side मतलब संगत भुझा ठीक है समझ में आया इसमें दो रूल रहे परकार से आप लोग लिखन रूल पहला रूल रूल पहला कहता है कि अगर कोई दो तिर्भूज आपस में सरबांग सम्हें तो पहले तिर्भूज की सभी संगत भुजाएं दूसरे तिर्भूज की सभी संगत भुजाओं के बराबर होती है जैसे पहले तिर्भूज की मालो हम ले ले एसी तो एसी भुजा किसके बराबर ह लोगी दूसरे में कोई बताय कमेंड करके कोई भी फटाफट कमेंड करके बताओ याद Kanका क्वाल्टी केंज कर साथ सो बीस पिक्सल कर लो एकदम मस्त दिखेगा हमारे यहां एकदम मस्त ढिख रहा है फुल में दिख रहा बाबू ठीक है कोई भी दिक्कत नहीं है यह आपकी अपनी मुसीबत है आप देखो मैं खुद देख रहा हूं यह कैमरा में कम सही आएगा वहां लेकिन खुद देख रहा हूं एक दम मस्त दिख रहा है देखो बहुत से बच्चों ने जबाब दिया धीरज अभीजय ठाकुर धरम राज प्रिच खांत मिस्रा कुमन परसाद कुमन का नाम बड़ आजीब सा इसलिए मैं नहीं बोल पाता हूं कुमन इनका नाम है चलो तो बच्चा एसी की जो करस्फांडिंग साइड है एसी की जो संगत भूजा है ये जो जैसे ये इधर है वैसे ये इधर है ये पियार क्या है पी आर ठीक है उसी तरह से ये एसी हो गया अब एबी एबी भूजा ये किसके बराबर होगी आप लोग बताओ चलो जल्दी फटाफट सभी कमेंट करके बताओ भई आसीस अनूप यादो आसीस यादो किरन महुर्या छोटू सक्षी मिस्रा सभी बच्चे जब आप दो फटाफट देखो इसमें इंको बहर इत्ता जादा सही भर दिया है सब मिस्टेक हो जा रहा यार गडबड़ हो जा र चलो चलो रेडी हो जाओ आए देखो कुलमिला के मतलब यह है कहने का मतलब यह है कि जो 서 कोई भी दो तिरभूज आपस में बाइंग्सम है कोई भी दो तिरभूज आपस में तो उन तिरभूज की जो corresponding angle है वो आपस में सभी equal होंगे क्या होंगे आपस में equal होंगे यह सब अगर आप पढ़े रहोगे आगे mathematics के भी question आएंगे exercise 7.1, 7.2, 7.3 में अगर आपको यह rule नहीं पता रहेगा तो दिमाग में पल्ले नहीं पढ़ेगा देखोगे लेकिन कुछ समझ में आएगा नहीं बच्चा बुझा आएगा नहीं याद रखना चलो तो यह मैंने लिखा AB AB की संगत भुजा PQ है क्या ह एक भुजा बच रही BC BC की corresponding side दूसरे वाले में क्यों आ रहे है या फिर इसे RQ भी लिख सकते हो ठीक है बिजय ठाकुर आरा समझ में भई या आराना एकदम मस्त आ रहा है ना बिल्कुल अच्छा दिख भी रहा है कोई दिक्कत ही नो प्रॉब्लम चलो नोट करो इसको इत क्लास को भई रेगुलर देखो नहीं तो समझ में नहीं आएगा और जो चात्र इसको PBR study app में अगर कलाफ लिए ना तो उनको तो फिर कुछ बाती अलग है उनको तो एक अठा कोर्स मिल गया होगा धेर सारी कलास से एक साथ मिल जाती है उन्हें तो कुछ करना ही नहीं होता है अगर आप PBR study app में लिए तो ठीक है चलो हो गया तो आगे बढ़ते हैं दूसरा नियम क्या कहता है कि सरवांगसम तिर्भुज के संगत कोण आपस में बराबर होते हैं यह याद रखना मतलब दो काइंगर अगर ट्राइंगल है तो उनके जो संगत कोण मतलब क्या बोलत होते हैं वह अक्लेस, वह चार्जिंग में लगा दो तो बैटरी ठीक है último देखू अब दूसरा यह प्लों मैं आठाना नहीं था चलो मैं कि फिर से बना दे रहा हूं देखो यह यही तो था ना यह यह हो यही तो था किया और कुछ था यह था न मैंने आप यह लिखा था कि तिरभूज a b c सरवांग सम्थ है तिरभूज p q r k जी बिल्कुल सबका आपको समझने के लिए बाकिया सा कोई नहीं होता है जैसे आप समझ जाओ इसका रूल सिकेंड यह कहता है CP CT से ही कि कि निदो संगत तिर्भुजों में जैसे यह संगत उस्वरिसादंगत नहीं सरवांगसम कि निदो सरवांगसम तिर्भुज में उनके संगत कोण आपस में बराबर होते हैं मतलब करस्फांडिंग एंगल आपस में इक्वल होते हैं जैसे मालो यह कौण भी है, चलो बताओ, कौण भी, तिर्भुज ABC से कौण भी जो है, वो तिर्भुज भी की वार के कौण से ऐसे कौण के संगत है, बताओ, या मैं ऐसे पूछूं कि कौण भी का, एंगल भी का कर्सपंडिंग एंगल बताओ, चलो, सबसे पहले कौण मूवी देखने आयो, दर्शन करने आयो हमारा का, सब लोग बोला करो ना यार कमेंट किया करो, प्रोहित ची बहुत अच्छे, बेरी गुड, आयूस, दिनेस, आसीस, विकास, सभी बच्चे उतर दिया करो, मजा नहीं आते फिर लाइब नहीं पढ़ाएंगा, याद रखना, और दूसरी बात, ये 20-30 बच्चे जोड़ोगे, तो कलाफ नहीं चलेगी जादा दिन, भाईया कम से कम 50 बच्चे लाओना यार, 50 से जादा होने चाहिए, आप लोग, आपने साथी लोग को लाते का नहीं कलास में, और डेली 7 बज़े होती कलास, के बल संडे को नहीं होती होती बस, चलो देखो, कोड़ B, यानि जो अगल B है, भाई ये भी ऐसे तिर भूज है, इसकी जैसे जो इसकी जगह पर है, यानि ये कोड़ क्यों, ये इसका क्या है, कर्रिस्पांडिंग अंगल है, संगत कोड़य थिक, आप कोड़ A, कोड़ A, ये जैनि अंगल A का कर्रि से पहले बताता है अब इसे एक तिवारी कि सेरिता यादो जी भाइया आप अपना नाम से कमेंट करो ठीक है कोई बात नहीं कि देखिए इसमें सबसे पहले जब आप दिया है प्रिंस पटेल छोड़तू जी दूसरी नंबर पर हैं बीजे ठाकुर किरन मोर्या आसीस इंगल है उसी तरह से एंगल सी यह एंगल आर के इकवल होगा यही था सीपी सीटी का दोनों रूल पहला रूल था कि अगर कोई दो तिर्भुज आपस में सरवांग सम्हें देखो मैं इधर से खड़ा होता हूं तब भी छप जाता है इसलिए मैं उधर चला जाता हूं पी आप लोग बताना अगर कोई भी समस्यां होगी तो वैसे तो मस्त दिख रहा है मैं सही sincere न्स क्रीन साठ ले लिए करो मतलब मोबाइल का इसक्रीन क्युक्क्रrange कर लिया कर अफुर्चा मत करो हो सकता लिखने में ज़या टाइम लगे तो मोबाइल का इसքरा क्या कर आ कि अब हेडिंग डालो देखो यह सारा कंसेप्ट सीख लोगे तो चैप्टर साथ की जितने भी कुश्चन है 7.1 7.2 7.3 7.4 सब कर ले जाओगे चाहे आप यूपी बोर्ट से हो या सीबसी बोर्ट से हो सब के लिए इंपॉर्टेंट है मैं इसलिए सब कुछ इंगलीस हिंदी दोनों में पढ़ा रहा हूं अगर आप ध्यान से देखो तो मैं आपको दोनों लाइंग्वेज में पढ़ा रहा हूं हिंदी इंगलीस दोनों लाइंग्वेज में पढ़ा रहा हूं कि नहीं पढ़ा रहा हूं न मैं हर एक वर्ड की इंगलीस बताता हूं अगर आप ध्या कि Hindi में लिखो तिर्भुज के गुण कि अभी इंग्लीस में कि भोलता पहले ही इस आफ ट्राइंगल क्या लिखोगे ऊपरोपरटीज 2022 कि आफट्राइंगल के की anthropo किरन माज आप CBSC से हैं जी बिल्कुल वहत अच्छी बात है मैंने सोचा था कि CBSC वाले बच्चे इसमें होंगे और इसी वज़ा फिर जादा बच्चे देखते भी है मतलब CBC वाले बच्चे थोड़ा सा जिम्मेदार होते हैं मैं ऐसा बानता हूं UP थोड़ा टाइप के और और मैं भी यूपी बोर्ट सही हूं ठीक ना तो यह मत सोचना कि मैं आपी लोग को बोल रहा हूं चलो मैं इसलिए ट्कलाश टेंथ में मैं कम अच्चे आते हैं तिर्भुज के terrorist का पहला गुन क्या धेखो यह सभी प्रकार के तिर्भुज की बात करेंगे कुछ ITS ठीक है कुछ important तिर्भूज की बात करेंगे लिखो पहला वह कौन सा तिर्भूज है यार आईसो सेलेस ना हा लिखो आईसो सेलेस का हिंदी में क्या बोलेंगे जल्दी एडिंग डालो भाई मुझे ज़्यादा इंगली ने आती सिर्फ हिंदी आती है आईसो सेलेस ट्राइंगल ट्राइंगल इसको हिंदी में बोलेंगे सम्धुई बाहू सम्धुई बाहू अब देखो सम्धुई बाहू तिर्भूज के कुछ गुण मैं बताने जा रह जी बिल्कुल किरन मवर्या जी रर्क यहक्त में पड़एंगल में उसकी जो लकारा का यह तो मुझे मिटाना नहीं है चलो हम इसको माल ले रहे हैं कि हमारा क्या है यह सम्दूइ बाहुतिर बूजय है यह दोनों बूजय आपस में बराबर हैं अबी इक्वल एसी ठीक है लेट्स एक ट्रेंगल आए वी सी इज आई शॉआ श्रेंगल ओके ठीक है जमीर अंसारी बिल्कुल मैं हिंदी में भूल रहा हूं भीया यह तो इक आत्वर्ड इंग्लिस बोलता हूं मुझे तो इंग्लिस आती भी नहीं है कि अरे यह तो मैं ट्राइब कर रहां इंग्लिस बोलने का बस देखो कैसे द्यान दो बराबर भूजा के इसमें लिख लो या चलो लिखो गुण एक प्रफटी नंबर वन लिखो प्रफटी नंबर वन लिखो पटाफट लिखो बराबर भूजा के बिपरीत बने दोनों कोण बराबर होते हैं इंग्लिस वालों को मैं बोल दूँगा हिंदी वालों को मैं लिखवा दे रहा हूं बराबर भूजा के बिपरीत बने दोनों कोण बराबर होते हैं इंग्लिस में भी बोलूँगा टेंसन मतले ना लिखो बने दोनों कोड़ होते हैं अपस में बराबर होते हैं जैसे देखो यह बुजा AC है एस इक विपरित यहनी opposite अपोजिट मतलब सामने तो जो यह बुजा AC है इसके सामने कौन सा कौन यह इधर भी है इधर इधर भी है और दूसरी भूज़ा यह एस एबी है एबी के सामने कौन सा कोणा बच्चा सी है यानि हम कह सकते हैं कि एंगल वी इक्वल एंगल सी ठीक है कि इसको इंगलिस में आप कैसे लिखोगे एंगल आपोजी टूएकवल साइड आफ एन ऐस लेट ट्रैंगल आर एक्वल इक्वल, इंग्लिस में नहीं बेल कि लिख वंगा आपको हिंद्धी इंगल्स दूनो लिकार ठीक है लिको इंग्लिस में लिखो अपाँधो इंगल आ यह साइड है एसी और यह एवी एसी के जो अपोजिट एंगल है भी और एवी के जो अपोजिट एंगल है सी यह दोनों आपस में एकॉल होंगे यह कांसेप्ट याद रखना अभी आगे जब कुश्चन हल करोगे तो आपको इसका यूज करना पड़ेगा बच्चा अभी एक इसलिए मैं पहले इसको भुजा रहा हूं अच्छे से कि आप लोग को यह समझ में आ जाया ठीक यह पहला हो गया यह पहला हो गया यह गुड नंबर फर्स्ट था अब यहां पे गुड नंबर सिकेंड लिखो भईया गुड मत लिखना गुड लिखना चलो मैंने ऐसा प्रेने डिस्क्राइब किया बेरी गुड एंगल अपोजिट्ट्व इंग्वल साइड आफ इसले ट्रेंगल बिल्कुल बेरी गुड चलिए ऐसा ही बच्चे तो चाहिए कि जो कुछ आगे भी खुद से भी तो करें ना यह क्या है एक आइसले ट्रेंगल है दूसरी परप उसी का इनवर्स होता है इनवर्स मतलब उल्टा जैसे अभी पड़े उसी का उल्टा तो इसमें आप गूर्ड बनबर सी करकेंट में क्या लिखोगे गूर्ड नमबर सीकन्ड में हींड़ी मेडियम लाई पहले समझे लो फिर ठिकzeugत बुजा AC बुजा AB के बराबर है, भाई सम्दूई बाहु है तो दोनों बराबर होंगे आपस में, सम्दूई बाहु तिरभुज है तो दो बुजा आपस में बराबर होंगी, इसी को इंगलिस में ISO slash triangle कहा जाता है, तो भाईया, ऐसे तिरभुज में का होता है न, जो बुजा बराबर होती है, उनके सामने के जो कोण होते हैं, जैसे कोण B, ठीक है, और ये बुजा AB बराबर है, AC के बराबर है, तो AB के सामने का कोण C, ठीक है, ये दोनों क्या होंगे, आपस में बराबर होंगे, कोण B equal कोण C, यानि, angle A equal, oh sorry, angle B equal angle C, जी बिलकुल, अभी किसी ने कम बराबर होगी, जी बिलकुल, आपका भी कथन काफी हाथ तक ठीक है, समझ में आया ना, क्या बताया मैंने लिखो, यहां पर लिखो, किसी सम्दू बाहुतिर भूज में, हिंदी मीडियम वाले लिखो, मैं दो बार बोलूँगा, नहीं लिख पाऊगे, वीडियो रोंक करक फिर से लिखना, फिर मैं इंगलिस में भी बोल दूँगा, लिखो, किसी भी सम्दू बाहुतिर भूज में, किसी भी सम्दू बाहुतिर भूज में, बराबर भूजाओं के सम्मुक कोण भी आपस में बराबर होते हैं, किसी भी सम्दू बाहुतिर भूज की बराबर इंगलिस पर मीडियम वाले खुदी लिख लेंगे ने को समझा दिया कि भाया एसी जो है वह एबी के एक्वल है तो जो एबी का आप उजी एंगल है इसका बी यह दोनों आपत में इक्वल होंगे यह दो प्रपर्टी यह बस हो गया इसको कहीं पूछा नहीं जाएगा एकज प्रफिर लगते हैं मतलब जो लोग बनाते हैं उसको आदमी लोग लगते ने लेबर लोग तो यह सारी चीजें पहले इकठा करना पड़ता है तब ही तो मकान बनता है ना ऐसा तो है नहीं कि हमें मकान बनवाना तो जाके महां बढ़ना सुरू हो गया चीजें तो आप इस नहीं बनेगा ठीक ना इसलिए इसको समझना जरूरी है चलें फिर आगे चलो यह आपके प्रपर्टी हो गया और वैसे इसमें ज्यादा कुछ नहीं है थोड़ा सा एक चीज और हो भी मैं पढ़ा दे रहा हूं बराबर कोंड की सामने की भुजा भी आपस में बराबर होती है यह तो आप लोग सीख लिए हो इंगलिस मीडियम ओले यो नहीं लिखे वह लोग लिख लें इंगलिस में भी deterआ स्थ आपॉजीट गोल ओकंगल और इंगल होती है यह इस प्रकार के इंगल आरी को इसमें क कोश प्रपर्डिय को नहीं है रामफूल बच्चा सुबह आठ बजे चलेगा सुबह आठ बजे मैं पढ़ा दूँगा अभी तो यही चलेगा बाद में चेंज होगा टाइम दिवाली बाद मैंने ट्राइ कर लिया कोई भी नहीं आता बाद में पढ़ने ठीक है दो बजे ना आओ तुम लोग ना तुम लोग पढ़ो भई आठे बजे इसलिए मैं कच्छा दस वालों का डील मिल कर दिया कच्छा नौ वाले देखिए बड़ी इमांदारी से पढ़ते हैं और देल सारे बच्चे जूडते भी है आओ तुम लोग पता नहीं कहां चले जाते हो वही तो सुबह आठ बजे इनको लाइब पढ़ना है और जिनको कहीं और कोचिंग ओचिंग करना है वो लौट के आए तब पढ़ने है ठीक है चलो आप लोग डिंग डालो तिरभूज की में असामानताएं अ तिरभूज में असामानताएं आसमान ताएं जल्दी हेडिंग दालो आप लोग फटा फट लिखो आसमान ताएं देखो बाई इंदी हो सकता सही गलाथ है कुछ नहीं पता है इंगलीज में सही सही लिख लो लिखो फटा फट लिखो आप लोग i-n-e-q-u-a-l-i-t-i-e-s इनकोलेटीज इन आट्रेंगल इन आट्रेंगल 37 वैटे रहा है यह आप लोगा ठीक है ना अडिस्टर्ब ना करो चलो लिख लिए the angle opposite to the longer side is larger जी बिलकुल सही कमेंट के आपने देखिए कैसे जैसे अगर मैंने दो तिर्भूज बना लिया एक तिर्भूज यह है यह इसके नामकरण मान लीजिए मैंने कर दिया ए वी सी ठीक है और एक ट्रेंगल आप और बना लो इधर साइड में समझने के लिए अभी इसका भी यूज होगा तो आप देखना इसका नामकरण आप कर लो इतना समझ में आपको अब आप ध्यान दो कैसे क्या करना है समझने की कोशिस करो भाई विकास कुमार का है को मो बना रहे हो चार तरफ को यह चलो जल्दी इसको करो मैं सामने से थोड़ा सा इधर हो जाता हूं उधर पक्छाई पड़ती ना आप देखते हूं उधर खड़ हमेशा बड़ी होती है यह पहला रूल है मतलब इसमें जो समझना है आसा मनता है जो है वो चीज समझो लिखो एंगल अपोजीट टू लंगर साइड इज लार्जर ठीक है लिखो एंगल इंगलिस मेटे माले लिख लेना आपना बोलने से ही मतलब है ना क्या लिखोगे एं इंगल अपोजीट इंगल अपोजीट टू लांगर साइड इज लार्जर देखो पहले मतलब समझो कहने का यह मतलब है कि जो बड़े कोंड की सामने की भूजा है वो हमेशा बड़ी होती है अब इसमें अगर आप अनुमान लगाओ तो सबसे बड़ा कॉन कौन होगा भया और यह कोंड हमेशा क्या होगा भई ऐसी सितिम जैसे दिख रहा है चोटा होगा और यह भी क्या होगा बच्चा चोटा होगा यानि सबसे बड़ा कोंड क्या होगा यहां पर सबसे बड़ा कोंड क्या होगा यहां पर हमारा कोंड भी सबसे बड़ा कोंड होगा ठीक है तो इस तिर्भुज में अगर कहा जाए कि सबसे बड़ी भुजा कौन सी है तो बताओ कौन सी है भाईया सबसे बड़ी भुजा ये कोंड के सामने की भुजा यानि बड़े कोंड के सामने की भुजा बड़ी होती है यानि कोंड जो B है इसके सामने की भुजा A सी है तो इसकी सब से जो बड़ी भुजा होगी क्या होगा याद कर लो इसको समझ लो बस याद नहीं करना लिखना भी नहीं कि वाल याद रखो बस यह फित लिख लो अपने हिसाब से जैसे भी मैं समझा दे रहा हूं बाद में आप इसको वीडियो दोबारा देखना भी जब लाइब खतम हो जाएगा अपने दिमाग लगा कि खुद से लिख लेना कैसे लिखना ठीक है तो बड़ी भुजा क्या हो जाएगी एस ही और इसमें बड़ा कोंड क्या हो जाएगा भी ठीक है समझ गये ना यह पहला हो गया इसमें concept इसी तरह से छोटे कोंड के सामनी की भुजा हमेशा क्य होगी छोटी होगी ठीक है छोटे कोंड के सामने की भुजा हमेशा क्या होगी छोटी होगी यह चीज भी आप समझ लो इसमें सबसे छोटा कोंड आपको कौन सा दिख रहा है भाई जो भी होगा अगर यह कौन सबसे छोटा है देखो यहां पर मैंने नापा तो है नहीं जै तो आप बिना कुछ लगाए बिना कुछ हल किये बता देना कि अगर इन तीनों तिर्भुजों में यह कंडिशन है 120 है 40 है तो इसमें सबसे चोटी बुजा 20 होगी क्या होगी 20 सबसे चोटी बुजा होगी इसके लिए कारण क्या होगा इसके लिए यह कारण होगा कि किसी भी जो तिर्भुज में सबसे बड़े कोण की सामने की बुजा बड़ी होती है और सबसे छोटे कौन की सामने की भूजा सबसे छोटी होती है ये दिया नहीं रहेगा आगे के सवालों में तुम लोग को याद रहना चाहिए ठीक है? ये हो गया? आगे देखो ये तो मैंने पढ़ा दिया आगे क्या था? हाँ, जैसे अभी आपने पढ़ा उसी का जैस्ट आपोजिट उसी का जैस्ट आपोजिट जैस्ट आपोजिट क्या कहता है? कि किसी भी तिर्भूज में किसी भी तिर्भूज में जो सबसे बड़ी भूजा है सबसे बड़ी भूजा उसका opposite angle हमेशा सबसे बड़ा होगा क्या होगा? सबसे बड़ा होगा यानि तिरभुज में सबसे बड़ी भुजा का opposite angle opposite means होता है सामने का जैसे आपने सुना होगा कहते हैं महीत mobile.com opposite to camera bank ऐसे लिखा होता है ना मतलब camera bank के सामने opposite का मतलब यह होता सबसे बड़ी भुजा इसमें क्या है PR है सबसे बड़ी भुजा PR है तो मुझे यह बताओ बच्चा आप लोग फिर इसमें सबसे बड़ा कौन कौन होगा बीना नापे बीना किसी रूल के बताओ आख बंद करके चल बताओ क्या होगा हाँ सम्मुक बिल्कुल ठीक है सभी कहा आपने हाँ कौन क्यों बिल्कुल क्या होगा एंगल क्यों यानि सबसे बड़ी जो भुजा है PR उसके सामने का जो कौन होगा क्यों वो सबसे बड़ा होगा क्यों अभी जो मैंने बताया स्टार्टिंग में आपको सुरू किया तो बताया न वैसे ही ठीक है उसी तरह से आप ये भी याद कर लो सिर्फ आप याद कर लो कि सबसे चोटी भुजा के सामने का कौन सबसे चोटा होगा इसमें देखो नापलो क्यों किवार बन रही है तो 결ion के सबसे जो जो छोटी भुजा इसके सामने का कौन सबसे चोटा होगा तो याद रखना ये क्या है सबसे चोटा कौन है इसको चाहे तो आप लोग अपने हिसाब से लिख लो और चाहे तो फिर लेकिन आपको याद रहना चाहिए ठिक है यह तिर्बुज की असामानताएं हैं यह तिर्बुज की क्या है इनिक्वल्टीज हैं ठिक है समझ गए ना यानि किसी भी जो तिर्बुज में सबसे बड़ी भुजा के सामने का कौन सबसे बड़ा होगा ठीक है, जैसे यहाँ पर ने बताया, सबसे बड़ी भुजा के सामने का कौन सबसे बड़ा होगा, सबसे चोटी भुजा के सामने का कौन सबसे चोटा होगा, सबसे बड़े कौन के सामने की भुजा सबसे बड़ी होगी, और सबसे चोटे कौन के सामने की भुजा सबसे चोट हो तो यह करेंगे हम लोग कुछनन पहला लिखेंगे या फिर आप finanacă अपले नहीं है ठीक है चलो एक अफ मिनट लेट की लिए हधी इधर साइट बच्चों आपना हम एक्सर्शाइच 7.1 क्लाफ 9th NC RIT mathematics इसमें चित्रा ऐसे बना लो आप लोग जैसे आपके किताब में बना है भाई आई से बना है ना देखो आई से आपके किताब में बना है यह चित्रा बना लो और जो बच्चे किताब लिए वो भी बनाएंगे काउपी में नहीं बना होगे समझ में नहीं आएगा मज़ा नहीं आएगा ठीक है अब देखो समझने की कोसिस करो एकसरसाइज साथ दसमलो एक है यह कुश्चा नमबर फरस्ट कच्छा नो की अन्सी आरटी गड़िद गीता कुश्चन पढ़ रहा हूँ किताब में है पेज नमबर 143 है अगर आप न्सी आरटी लिए तो फिलाला प्रस्णवली देखो बस कहरा कि चतुर्भुज ABCD में क्या है एक चतुर्भुज दिया है एक कौडरिटल दिया है करा कि चतुर्भुज ABCD में AC बराबर AD क्या कह रहा है AC बराबर AD तो बच्चा यहां पर AC भुजा AD के बराबर है मैंने देखो यह लाइन कीज दिया मतलब यह दोनों क्या है बराबर है आगे देखो क्या कह नहीं कहता है एसी बराबर एडी और एबी कोण एको सम्दुभाजित कर रहा है यह भी कह रहा है कि एबी जो यह है एबी यह रेखा यह एंगल एको सम्दुभाजित कर रही है मतलब देखो यह है इंटरसेट कर रहे हैं बीचों बीच में कर गए है मतलब दो पार्ट में बांट दे रही है उसको ना कोणे को समझने की कोशिस करना ऐसे नहीं आने वाला तो कहई रहा कि दिखाईए, दिखाईए मतलब सिद्ध कीजिए कि तिरभूज A, B, C सर्वांक्सम है, मतलब का इंग्रियन्स है, तिरभूज A, B, D, K, ये दिखाना है, मतलब हमें ये क्या करना है, प्रोब करना है, ठीक है, और आगे क्या कह रहा, धेयान से सुनो, आगे कह anca bc اور bd के बारे में आप क्या कहेंगे यानि यह बुजा जोसे और यह क्या क्या гр बहुत अच्छे यह से यह का उग्रेंस है बिलकुल किरन मौर्य ने बता दिया बहुत अच्छे बेरी गुड तो देखो बच्चों अब हम इसको हाल करेंगे यहां पर सलूसन यहां से इस्टार्ट होता है क्या लिखेंगे यहां पर आप लिखो फटा-फट सलूसन में हमारे प्रशे एबी डी दो तिर्भूज दिए गए न तो आप लोग लिखोगे तिर्भूज एबी सी और हम हिंदम लिखवा रहे हैं आप लोग इंगलिस में लिख लेना चाहिए तो तिर्भूज एबी डी से ठीक है यह फिर मेрь लिख लो जादा अच्छा रहेगा ठीक है C equal A, D है, B क्या कहता है, A C equal A, D, क्या है, A C बराबर A, D, यानि यह भुजा A C, A, D के बराबर है, ऐसा क्यूं है, क्योंकि question में दिया है, किताब नहीं तो किताब ले लो NCRT की, ठीक है, NCRT बुक से है, बीच में region लिखोगे, English में लिखोगे, given, Hindi में लिखोगे, बच्चा द दिया है, ठीक है, क्या लिखोगे, दिया है, Mr. Anand Pandya देख रहा हूँ आपको, Ambuji यादव आप भी जुड़े हो, ठीक है, चलो, यह क्या दिया है, और देखो यहाँ पे क्या दिया भाईया, और क्या दिया है, अच्छा आप यह गेस करो, तो बच्चा जो कोण A बन रहा थ मान लो, अगर कोण A 30 अंस का बन रहा था, तो यह जो रेखा पीच में A B आ रही है, यह इसको आधे-ाधे में काट दे रही है, भाई, दो पार्ट में बाट रही है, किताब में कुईस्चन में भी कह रहा है, क्या कह रहा है, कह रहा है, जो A B है, रेखा A B, कोण A को भाजीत कर रही है, मतलब आधे-ाधे बाट दे रही, तो आप लिखोगे क्या, कोण C A B, देखो C A B, ठीक है, कोण C A B, मतलब हमें A की बात कर रहे हैं, कोण C A B, इक्वल हो जाएगा, D A B, क्या हो जाएगा, बच्चा, D A B, यह दोनों कोण बराबर हो जाएंगे, बराबर क्यूं हो जाएंगे, फिर से एक बार समझे लो, C A B, बराबर हो जाएगा, D A B, क्यूंकि यह जो कोण था, A यह आधा-धा बट जारा इसमें से, ठीक है, इसले क्या है, यह बराबर है, कंसेप्ट वाले पार्ट जो बच्चे नहीं देखे, जरूर देख लेंगे, दो दिन A B रेखा, A B रेखा, कोण A को, सम्दुभाजित कर रही है, ठीक है, सम्दुभाजित कर रही है, आता, दोनों कोण बराबर होंगे, लिख दो, सम्दुभाजित करती है, आता, दोनों कोण बराबर होंगे, ठीक है, सम्दुभाजित करती है, आता, दोनों कोण बराबर मोनिका जयन जी समझ में रहा है सबीको समझ में आः ना भत्चा ठिक्थ अंगल जी बिलकुल रॉब्स्य को बिल्कुल राइट लिखा इंग्लिस में लिखा इन्होंने इंग्लिस मीडियम वाले बच्चे समझ लें क्या है लाइन एवी बिसेक्ट एंग्ल ए बिसेक्ट मतलब उसको समझ भाजित करना मतलब दो पार्ट में भाटना कोई चीज अगर मालो 10 मीटर लंबार बीच से कर दो पांच-पांच हो जाए वह इसे यह कर रहा ठीक है और क्या बच्चा यहां पर हाप लिख सकते हो एवी बराबर एवी आप कहोगे यह बराबर एवी का है देखो यहां पर ध्यान दो अगर तिर्भूज एवी सी लेंगे यह तिर्भूज एवी टी लेंगे तो एक रेखा दोनों में common है उभय निष्ठ है इंदी में बोलेंगे कौन सी ये एबी वाली बता बच्चा ये कामन है कि नहीं कामन है ये दोनों में यूज हो रही चाहिए तो ABC लोगे या फिर ABD लोगे दोनों में यूज है ना ब्रेकड में रीजन लिखो गया आप दोनों बराबर क्यों है लिख दो कामन है क्या है ये दोनों में सब में common है ठीक है हो गई कहानी पूरा हो गई क्यूं क्या क्या करना था हमें कह रहा था कि इसको सिद्ध करो ये दोनों सरबांग समय का इंग्रियंस है भाईया जो दो साइड यानि दो भूजाएं बराबर एक कोण बराबर है अब नीचे आप लिखो आता हां या फिर इंग्लिस में लिखो सो ट्रेंगल एवी सी का इंग्रियंस मतलब सरबांग सम् ट्रेंगल एवी डी कैसे हो गया पता है बेरेकड में लिखो एस यस ए रूल से एस यस इंग्लिझ में लिख लो फही एस एस ए ठीक है एस किरल एस एस यह फिर एस एस ओके सोरी देखो S-A-S, ठीक है, देखो देखो, जैसे जैसे यहाँ पर बना यह इसे लिखोगे भाई, पहले हमने side equal किया, फिर हमने side equal किया, यानि पहले, क्या, side मतलब S, फिर angle मतलब A, और फिर से side मतलब S, तो क्या हो जाएगा rule S-A-S, मतलब हिंदी में बोलेंगे, हिंदी में क्या बोलेंगे आसी सुपाध्या जी बिल्कुल राइट तो बच्चा ये तो हो गया इसमें एक कुश्चन और भी कह रहा था सोनी जी आपका भी कमेंट में देख रहा हूं पुरां बिल्कुल देखो यह तो एक question था इसमें question और भी कह रहा था वह क्या कह रहा था रोहिची ध्यान से पड़ो finan comprend करो देखो यह और और रहा था कह रहा था BC और BD के बारे में आप क्या कह सकते हैं कि Side BC और BD के बारे में आप क्या कह सकते हैं बताइए कल आपने पढ़ा होगा CPCT rule CPCT rule पढ़े हो कि नीकल बताओ इतना लिख लो या फिर screenshot ले लो तो मैं दूसरा पार्ट इसमें का करता हूं जल्दी करो हो गए न चलिए आप लोग इसका स्क्रीन साट ले लिया करो तुरंद फटाफट ठीक है देखो भाई कल हम लोगों ने सीपी सीटी नियम पढ़ा था कल यही पढ़ा था पूरा-पूरा जिसका मतलब क्या होता है मतलब आप जानते हो वह क्या अमने हिंदी में कुछ आधे आप लोगों को नहीं याँ गए एक नहीं आदे संगत पर हैं नहीं आदे मैंने corresponding पढ़ाया था ना कर्सपांडिंग रूल देखो अभी दर साइड में देखो अगला इसमें नेक्स्ट कह रहा है थोड़ा सा वह क्या कह रहा है कि भूजा कौन सी भूजा बी-सी और बी-डी के बारे में आप क्या कहेंगे आप लिखो लिखो b,c,b,d दोन। भूजाएं बराबर हैं क्यों बराबर हैं कोज़ ठक में लिखो बच्चा by c,p,c,t जो बच्चे कल का कलास और परसों का नहीं देखे हैं वो बच्चे काम करेंगे यह नंबर लिखो भाई इस नंबर उपए अपना नाम कलास का नाम और अपने जीले का नाम वाटसब करना आपको वाटसब ग्रूप में जोड़ दिया जाएगा और जो दोनों वीडियो थे उनको आपको भेज दिया जाएगा ठीक है पिछले जो हैं उनको आप जरूर देख लेना ठीक है भाईया समझ में आ रहा ना वर्टि रहा हूं इंचुकी तो इसलिए लिखू सर्बांगसं का तिर्भुज की मस्ते σंघत भूजा मतलब होता वग्या बच्चा कर सपांडिंग साइड ठीक है करसपांडिंग साइड लिए जानि की कांगरियंस ट्रेंगल की करसपांडिंग साइड इक्वल होती है बस बात समझ में आई सभी बच्चे NCRT बुक लेके बैटना बीन बुक के कोई नहीं पड़ेगा क्योंकि कुईस्टिन हम कभी कभी नहीं लिखते हैं तो आपको दिक्कत हो सकती है कच्छा नो की NCRT गडित एक्सरसाइज 7.1 प्रश्णावली 7.1 सवाल नंबर एक था यह अच्छा मुझे एक बात बताओ इसमें से कितने बच्चों के पास बुक नहीं है NCRT की बुक कितने लोगों के पाफ नहीं है जल्दी बोलो यस जिनके पास बुक नहीं सिर्फ वही बोलेंगे बाकी कोई नहीं बोलेगा अगर कोई बोलेगा तो ब्लॉक कर देंगा रखना जिनके पाफ नह हैw सिरसों नहीं बोलेंगे बाकई कोई नहीं बोलेगा यस कि देखो किसी की पास नहीं है क्या अच्छा भी जिनके पास नहीं है वो किताब ले लें है प्रॉवर को ज्वह सोब रहें और एज जो कई बार अगर कमेंट करेंगे थो यह तो किताब ले लो आप लोग और किताब अगर नहीं है तो मैं पढ़ता हूं कुश्चन सुन लो एक बार लाइश्ट में फिर से मैं पढ़ दे रहा हूं चलो खतम तो हो गया है कुश्चन देखो कहरा की चतुरभूज ABCD में चतुरभूज ABCD में बुजा AC बराबर बुजा BD यह दिया है AC बराबर AD दिया है क्या दिया है AC बराबर AD और AB यानि यह रेखा AB कौण A को सम्दुभाजित करता है कौण A एंगल A को क्या करता है सम्दुभाजित करता है तो दिखाए कि तिर्भूज ABC और ABD दोनों सरभांक सम्हें Cangruans है ठीक है और आगे पूछ रहा था कि BC और BD के बारे में आप क्या कह सकते हैं BC और BD के बारे में आप क्या कह सकते हैं देखो विल्कुर्ब रिटिकली एपोजिट है सही बात है हसीज जी देखो पहले हिंदी वाले समझ ले भाई आपको तो समझ में आ रहा है देखो यह BC और BD क्या कह सकते हम चुकि हमें पता हमने सिद्ध कर दिया कि तिर्भूज ABC और ABD सरबांग सम है तो अगर कोई दो तिर जाए आपस में बराबर होती है ठीक है हो गया चलो